फ्रेंड्स, competition community में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए स्टार्ट करते हैं लोक प्रशासन में एक नए टॉपिक को। आज का टॉपिक है लोक प्रशासन के नए आयाम, यानी कि new horizon of public administration. दोस्तों, ये टॉपिक बड़ा ही कंसेप्चुअल है। यहाँ पे आप बहुत सारी ऐसी बातों को जोड़ पाएंगे, जैसे कि हम देखते हैं, हम प्रारंभ में प्रशासन की संकल्पना पढ़े थे। प्रशासन की संकल्पना के बाद हम क्या देखते हैं, लोक प्रशासन को समझा, और लोक प्रशासन के बाद हम देखते हैं इसके अलग अलग आयाम आते गए। ये आयाम बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम देखते हैं कि हमने सबसे पहले देखा था टीपीए देखा, परंपरागत पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन देखा। दूसरा हम देखते हैं कि डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि विकास प्रशासन देखा, ठीक है। इसके बाद जो है इसी के साथ साथ हमने क्या देखा, न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन देखा, नव लोक प्रशासन देखा, नव लोक प्रबंधन एनपीएम देखा। इसके अलावा हम देखते हैं गुड गवर्नेंस देखते हैं, ठीक है, आरटीआई देखते हैं, सिटीजन चार्टर देखते हैं। ये कहीं ना कहीं सभी इसके आयाम ही हैं, लेकिन मुख्यतः हम किन बातों का अध्ययन करते हैं, जो आप प्रशासन में बहुत सारे ऐसे मूलभूत बदलाव होते हैं और वो बदलाव जो है प्रशासनिक तरीके से होता है, प्रशासनिक लेवल पर होता है। जैसे कि परंपरागत लोक प्रशासन का स्थान जो है नव लोक प्रशासन ले लिया, एनपीए ले लिया, उसी के 1955 के आसपास विकास प्रशासन आ गया। तो कहीं ना कहीं प्रशासनिक लेवल पर ये बदलाव आया। तो ये सभी जो हैं लोक प्रशासन के नए आयाम हैं। आज के संदर्भ में देखते हैं तो हम इसे कहेंगे ई गवर्नेंस। ई गवर्नेंस भी क्या है, आरटीआई ई गवर्नेंस, वो भी लोक प्रशासन का एक आयाम ही है। तो आइए हम सिलेबस के अकॉर्डिंगली कुछ बातों को पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे लोक प्रशासन में हम एनपीएम न्यू पब्लिक मैनेजमेंट को पढ़ेंगे, नव लोक प्रबंधन को, उसके बाद सुशासन, गुड गवर्नेंस और फिर ई गवर्नेंस आदि को देखते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इस टॉपिक को। तो सबसे पहले क्या देखेंगे, एनपीएम न्यू पब्लिक मैनेजमेंट या नव लोक प्रबंधन। तो नव लोक प्रबंधन क्या है यहाँ पे देखते हैं, न्यू पब्लिक मैनेजमेंट। तो जब हम बात करते हैं किसकी, एनपीए की, एनपीए न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात जब हम करते हैं तो आप याद करिए कि मिनोब्रुक सम्मेलन 1 1968 में हुआ था। इस दौरान क्या है, वास्तविक रूप से एनपीए का यहाँ पे प्रारंभ माना गया था। ये इसे हम प्रथम पुनर्जागरण भी कहे थे, ठीक है, the first renaissance. उसके बाद हम क्या देखते हैं, कालांतर में धीरे से हम आगे बढ़ते गए और 1980 का दशक आया।
1980 के दशक में हम देखते हैं बहुत सारी ऐसी प्रशासनिक चुनौतियां आई जो आर्थिक लेवल पर भी थी और प्रशासनिक लेवल पर भी थी। तो 80 के दशक में यूरोपीय देशों में, अमेरिका और आप देखते हैं जर्मनी और बाकी देशों में इस प्रकार इसे, और ब्रिटेन भी इसमें शामिल था, जिसमें ये कहा गया कि हम कुछ ऐसे प्रकार की कुछ गतिविधियों को में बदलाव करेंगे और वो प्रशासनिक लेवल पर होगा। तो यहाँ पे मैं आपको दो बातें बताना चाह रहा हूँ कि जो सेकंड वाला हमारा मीनोब्रुक सम्मेलन होता है 1988 को, 1988 को क्या है, द्वितीय मीनोब्रुक सम्मेलन। तो यहाँ पे क्या देखते हैं, द्वितीय मीनोब्रुक सम्मेलन जो है वास्तव में ये माना जाता है यही वो फैक्टर था जिसके कारण जो है एनपीएम या नव लोक प्रबंधन का उद्गम हुआ था। ठीक, अब यहाँ पे 1988 के ठीक बाद जो है एलपीजी युग आ जाता है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन वाला युग है ना। उसमें देखते हैं उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण का युग आता है। और इसी युग के समय में हम देखते हैं ये एनपीएम जो है वास्तव में हम देखते हैं एग्जीक्यूट होता है। तो यहाँ पे इसका आप अर्थ समझ पा रहे हैं कि किस प्रकार हम देखते हैं कि लोक प्रशासन के नए नए आयाम आते जा रहे हैं। अभी हम 1990 का दशक देखते हैं तो कुछ जो स्रोतों में हम ये कहेंगे कि 1990 वास्तव में एनपीएम उस समय उद्गम हुआ था, लेकिन उसकी नींव 1980 के दशक में ही पड़ गई थी, जब यहाँ पे हम देखते हैं यूरोपियन कंट्रीज़ में कुछ ऐसी प्रशासनिक चुनौती आई थी जो आर्थिक लेवल पर थी। खासकर जर्मनी और अमेरिका जैसे देशों में क्या है, जो राजकोषीय घाटा को कम करने के लिए उनमें बहुत सारी कटौती की गई उनके खर्चों में। तो ये सब एनपीएम का भाग था, ये 1980 के दशक में था। ठीक है, तो जैसे कि हम ब्रिटेन की बात करते हैं तो ब्रिटेन में रेनरवाद और मार्गरेट थैचर वहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर थी, थैचरवाद आता है। तो जो रेनरवाद जो आता है, रेनरवाद को जो है एनपीएम का जेनेरिक फादर कहा जाता है। उनका क्या है, जेनेरिक फादर इनको कहा जाता है। किसको? रेनर को। तो यहाँ पे रेनरवाद उनके नाम से चला जा रहा है। ठीक है, मार्गरेट थैचर का भी बहुत बड़ा योगदान है इस मामले में। और बात करते हैं जब हम अमेरिका या यूएसए की बात करेंगे तो यूएसए में बेसिकली क्या हुआ था, रोनाल्ड रीगन आप नाम सुने होंगे, राष्ट्रपति थे, तो वहाँ पे रीगनवाद इस नाम से जाना जाता है। रीगनवाद जो है एनपीएम को जाना जाता है। वैसे अलग अलग नाम अलग अलग देशों में है, कहीं ना कहीं यूपी में जो है, जैसे कि न्यूजीलैंड में अलग है, भारत में अलग है। ठीक है, तो आइए समझते हैं इस एनपीएम को। एक काफ़ी महत्वपूर्ण कंसेप्ट है और आज के समय में, वर्तमान समय में यदि हम देखते हैं भारतीय प्रशासन को, तो ये एनपीएम का मॉडल बहुत सक्सेसफुल रहा है। तो जैसे कि आप सभी को पता होगा 1991 में एलपीजी युग आया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। इसके बाद जो है वास्तव में एनपीएम जो है अपने अस्तित्व में आया। यहाँ पे एनपीएम को यदि हम समझना चाहें तो ऐसा प्रशासन जो काफ़ी कार्यकुशल हो, काफ़ी मितव्ययी हो, मितव्ययिता, कार्यकुशलता एवं प्रभावशीलता का समावेश हो, जिसमें साथ ही साथ 3 ई का समावेश हो। पहला इफेक्टिवनेस, दूसरा इकोनॉमी और तीसरा एफिशिएंसी। मैं रिपीट करता हूं इन सभी बातों को। ऐसा प्रशासन, लोक प्रशासन में ऐसा प्रशासन जो जिसमें, I repeat, लोक प्रशासन में ऐसा प्रशासन जिसमें मितव्ययिता हो, कार्यकुशलता हो और प्रभावशीलता हो, साथ ही साथ इसमें 3 ई का महत्वपूर्ण समावेश हो, जिसमें कि पहला ई है इफेक्टिवनेस, दूसरा हम देखते हैं इकोनॉमी और तीसरा हम देखते हैं यहाँ पे एफिशिएंसी या दक्षता। तो इन सभी के समावेश से जो प्रशासन बनता है वो नव लोक प्रबंधन है, यानी कि आप प्रशासन में मैनेजमेंट को ऐड कर रहे हैं। मैनेजमेंट शब्द साधारणतः हम देखते हैं कि कॉर्पोरेट से आया है और प्रशासन शब्द जो देखते हैं सामान्यतः वह गवर्नमेंट का पार्ट होता है। ठीक है, यहाँ पे तो हम देखते हैं कि प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर के मिक्सचर से एक नए हाइब्रिड मॉडल की संकल्पना करते हैं। तो यही मॉडल वास्तव में नवलोक प्रबंधन है। आइए हम इस NPM की यानी कि नवलोक प्रबंधन की कुछ विशेषताओं पर हम चर्चा करते हैं, जिसके बाद आपका कंसेप्ट और क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आप देखते हैं यहाँ पे C square, C का to the power 4 M square DEAR। हमने एक फॉर्मूला बना दिया है कि हम इस प्रकार इसमें जो महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं इनको यहाँ पे समावेश कर पाएँ। तो यहाँ पे देखते हैं कि कैटलिस्ट या उत्प्रेरक, यहाँ पे इस प्रकार का जो शासन होता है कैटलिस्टिक होता है, उत्प्रेरक प्रकार का होता है। इसका अर्थ ये होता है कि निजी क्षेत्र हो या सार्वजनिक क्षेत्र हो, वो काफ़ी सक्रिय रहते हैं, क्योंकि यहाँ पे उत्प्रेरक प्रकार का नेचर होता है। यहाँ पे चूंकि निजी क्षेत्र और सरकारी क्षेत्र का दोनों का मिश्रण मॉडल है, यानी हाइब्रिड मॉडल है, इसलिए यहाँ पे कहेंगे ये उत्प्रेरक प्रकार का यहाँ पे शासन होता है, जिसमें कि आप देखते हैं कि निजी क्षेत्र को इनवाइट किया जाता है सरकारी क्षेत्र में कि आइए यहाँ पे आप क्या है प्रशासन का पार्ट बनिए और यहाँ पे आप अपनी इंडस्ट्री लगाइए ताकि आर्थिक जो है लाभ हो। जैसे कि हम बात करते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन SEZ की, आप नाम सुने होंगे। तो स्पेशल इकोनॉमिक जोन क्या है? किसी भी राज्य सरकार के द्वारा रियायत में दी गई कुछ ऐसा क्षेत्र होता है जहां पे अगर इंडस्ट्री डालते हैं तो हो सकता है टैक्स का छूट मिलता हो, हो सकता है दूसरे किसी प्रकार की सहूलियतें मिलती हो, जिसके बाद वो कंपनी वहां पे अपना उद्योग स्थापित करेगा और then after आप देखेंगे वहां पर लोगों को रोजगार मिलेगा और राज्य को भी टैक्स के रूप में इसमें फ़ायदा होगा। तो कैटलिस्टिक प्रकार का होता है। दूसरा देखते हैं ये सामुदायिक प्रकार का भी होगा। इसकी जो दूसरी विशेषता है सामुदायिक प्रकार का भी होगा। तो यहाँ के लोग, रहने वाले जो समुदाय हैं या इन जो जन भावनाएं हैं इनके अनुसार जो है कार्य करने वाली ये प्रमुख रूप से इस प्रकार की जो है इस प्रशासन की एक दूसरी विशेषता है। उदाहरण में जैसे लेना चाहें तो आप देखते हैं कि जो मनरेगा स्कीम है, मनरेगा स्कीम है या कोई भी सरकारी योजना है, वो क्या है, आम जन के लिए होता है या वंचित वर्ग के लिए होता है। तो इन सभी के लिए जो है आप देखते हैं एक समुदाय विशेष के लिए कार्य करने वाला प्रशासन है। ठीक है, उसके बाद देखते हैं कॉम्पिटिटिव या प्रतियोगी शासन है या प्रतियोगी प्रशासन है। कैसे इसे समझेंगे? जैसे कि आप देखते हैं कि निजी क्षेत्र की टेलीकॉम कंपनी, जैसे कि आप देखते हैं रिलायंस जियो हो गया, एयरटेल हो गया या आइडिया वोडाफोन हो गया, इसको कॉम्पीट कौन कर रहा है? BSNL। तो इस पर ऐसा प्रशासन जिसमें कि आप देखते हैं कि आप इतना सक्षम बनाएं कि वो कंपटीशन में बना रहे और निजी क्षेत्र के साथ वो क्या है कदम से कदम बढ़ाते हुए आगे बढ़े। तो ये प्रकार का जो है इसमें क्या है, प्रतियोगी प्रकार का यहाँ पे नेचर होता है। हालांकि वर्तमान समय ऐसा नहीं है कि हम देखते हैं BSNL की हालत ख़राब है, आप देखते हैं एयर इंडिया की हालत ख़राब है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ NPM में हम वो मिस्टेक किए हैं, या कह सकते हैं हम NPM में कहीं पे हम चूक कर गए हैं, जिसके बाद हम इस गुण को बनाकर नहीं रख पाए और वर्तमान में हम देखते हैं कि हम इसे जो है बेच दिए हैं, समथिंग कह सकते हैं। ठीक, उसके बाद देखते हैं क्लाइंट ओरिएंटेड, यानी कि आप देखते हैं ग्राहक उन्मुख। ऐसा प्रशासन जो NPM होता है वो क्या होता है, ग्राहक उन्मुख होता है, यानी कि क्लाइंट ओरिएंटेड होता है। इसका उदाहरण यदि आप समझना चाहें तो क्या होगा उदाहरण? इसका उदाहरण होगा कि यहाँ पे क्लाइंट कौन है? क्लाइंट तो आम जनता है। तो आम जनता के लिए जवाबदेहिता यानी अकाउंटेबिलिटी, या फिर कहें उनके प्रति जो जिम्मेदारी है वो ग्राहक के तौर पे किस प्रकार होगी। याद करिए, कोई भी ऐसा आप सरकारी स्कीम देखते हैं या सरकारी योजनाएं देखते हैं, उसका लाभ लेना चाहते हैं, लेकिन आप वहाँ पे एक ग्राहक के तौर पे जाते हैं, लेकिन वो योजना आपको यदि नहीं मिल पाती या काफ़ी लंबा समय मिलता है, तब वो ग्राहक उन्मुख नहीं होगा। लेकिन यदि आपका काम तय समय पे होता है, जैसे कि लोक सेवा गारंटी अधिनियम, आप आज कोई जैसे मान लो आपको जो है जाति प्रमाण पत्र बनाना है या जो है आय प्रमाण पत्र बनाना है, तो आपको 30 दिनों के अंदर वो बना के देंगे ही। ऐसे बहुत सारी सरकारी योजनाएं जो है सरकारी कार्यालयों में लोक सेवा गारंटी अधिनियम है, छत्तीसगढ़ में तो है ही। तो इसमें देखते हैं कि ग्राहकों को रियायत पहुंचाने के लिए, उनके लिए प्रति जवाबदेहिता तय करने के लिए जो है लोक सेवा गारंटी अधिनियम टाइप्स की महत्वपूर्ण ऐसी स्कीम्स लाई गई है, जो ये बताता है कि नव लोक प्रबंधन कितना कारगर है। ठीक, ये बातें समझ गए। अब देखते हैं कि हम मार्केट ओरिएंटेड, बाजार उन्मुख किस प्रकार होते हैं। इस नव लोक प्रशासन में ये बाजार उन्मुख किस प्रकार है, इसे उदाहरण के तौर पर समझें। तो उदाहरण क्या होगा, जैसे कि आप एग्जाम्पल ले लेते हैं कि इसका बेसिक अर्थ हम समझना चाहें तो पेट्रोल की कीमत से समझ सकते हैं। पेट्रोल की कीमतों में उतार चढ़ाव जो होता है, पहले सरकार के पास पूरा नियंत्रण हुआ करता था, अब मार्केट बेस्ड हो गया है।
तो यहाँ पे बातें को समझ पा रहे हैं कि हम बाजार उन्मुख हैं, नियंत्रण कहीं पे जो है दूसरे प्रकार का है। जैसे कि इसका अर्थ ये होता है, बाजार उन्मुख कहने का अर्थ ये होता है हम इस प्रकार की ऐसी गतिविधि करें या इस प्रकार की प्रक्रिया अपनाएं जिसमें कि हम क्या है कि ब्यूरोक्रेसी का यूज़ करके हम वहाँ पे बाजार उन्मुख प्रकार का तंत्र या सिस्टम बनाएं। तो यहाँ पे पेट्रोल की कीमत का नियंत्रण यदि हमको देखें तो पेट्रोल की कीमत का नियंत्रण बाजार उन्मुख हो चुका है, न कि सरकार उन्मुख। ठीक है, तो ये बातें हो गई। हालांकि टैक्स का रियायत दिया जा सकता है, वो अलग बात है। दूसरा होता है मिशन ओरिएंटेड। आप कोई भी लक्ष्य या मिशन निर्धारित करते हैं, आप में कितना मनोबल है उसे कितने तय समय में पूरा करने के लिए। तो जैसे बात करते हैं हम सिटीजन चार्टर की, ठीक है, सिटीजन चार्टर हो गया। और यहाँ पे आप लोक सेवा गारंटी अधिनियम भी फिर से ला सकते हैं कि आपको जो है वो मिशन मिला है और तय समय में ही आपको वो सब करना है। ठीक है, तो ये इस प्रकार मिशन ओरिएंटेड प्रकार का भी ये नवलोक प्रबंधन होता है। ये पॉइंट्स को आप समझते चलिए दोस्तों, क्योंकि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये वर्तमान में जो चल रही व्यवस्था को ही हम पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे नवलोक प्रशासन या नवलोक प्रबंधन की बातों को इस प्रकार समझते चलिए। अब चलते हैं कि हम विकेंद्रीकृत मॉडल में हम देखते हैं जैसे पंचायती राज। पंचायती राज जो है परफेक्ट एग्जाम्पल है किसके लिए, हम नवलोक प्रबंधन के लिए, कि उसका भी इसमें समावेश होता है। समझ रहे हैं कितने सारे बहुमुखी गुणों के साथ यहाँ पे है, तो विकेंद्रीकृत मॉडल भी होता है। आप देखते हैं कि यहाँ पे उद्यमी मॉडल भी होता है। एग्जाम्पल ले लीजिए ONGC, oil and natural gas corporation. तो यहाँ पे क्या देखते हैं कि oil and natural gas corporation क्या है, आप अपने आप में क्या है, काफ़ी बड़ी PSU है, या कोल इंडिया लिमिटेड बहुत बड़ी जो है सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है, जो एक उद्यमी प्रकार की गुण को प्रदर्शित करता है। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा कॉर्पोरेट कल्चर आ रहा है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ उद्यमी कहने का मतलब, ई का मतलब एंटरप्रेन्योर्स या एंटरप्रेन्योर्स उसे भी कहते हैं, एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन उसका एंटरप्रेन्योर्स होता है। तो इसलिए यहाँ बता रहे हैं कि उद्यमी प्रकार की सरकार होनी चाहिए। क्लियर हो गया। उसके बाद देखते हैं पूर्वानुमान, है ना, एंटिसिपेशन। एंटिसिपेशन या पूर्वानुमान को समझें तो ये एंटिसिपेशन क्या हो जाएगा, पूर्वानुमान में होगा। बेसिकली हम देखेंगे कि जितनी भी आपदाएं आती हैं, चाहे बाढ़ है, सूखा है, सुनामी है, कुछ भी आपदा आती है, प्राकृतिक आपदा आती है, या फिर हम देखते हैं अभी जैसे कोविड का समय है, कोरोना के समय में भी हम कहीं ना कहीं ये आपदा के तौर पे हम थोड़ा उसका पूर्वानुमान करते हैं और प्रबंधन को हम मजबूत बनाते हैं, प्रशासन को हम मजबूत बनाते हैं। तो इस प्रकार ये पूर्वानुमान का भी महत्वपूर्ण गुण होता है। और देखते हैं परिणाम उन्मुखी होना चाहिए ये आपका नवलोक प्रबंधन। यहाँ पे केवल शासन करना आपकी जिम्मेदारी नहीं है, बल्कि शासन करने के साथ साथ आप देखेंगे क्या महत्वपूर्ण है, आपको रिजल्ट ओरिएंटेड काम भी करना है। जैसे एग्जाम्पल बता देता हूँ, जैसे भारत सरकार की पूर्व की योजनाओं में दो चार अगर आप नाम समझना चाहें तो जैसे कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना हो गया, सर्व शिक्षा अभियान हो गया, मनरेगा हो गया, these are the very successful scheme of government of India, बहुत सफलतम योजनाओं में से एक है। तो यहाँ पे सर्व शिक्षा अभियान की खास तौर पे हम बात करेंगे या अभी कोविड के समय में मनरेगा की बात करेंगे, तो यहाँ पे ये परिणाम उन्मुखी हो चुका है। यहाँ वो काम तो हो रहे हैं, साथ ही साथ आप उसका रिजल्ट भी देखते हैं। लगातार इसमें क्या है, नए नए प्रकार की हम नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि हमारा अल्टीमेटली गोल क्या है, एक वेलफेयर स्टेट या कल्याणकारी राज्य बनाने का ही गोल है। या फिर हम क्या देखते हैं, एक समाजवाद की हम कल्पना देखते हैं जहाँ पे इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो, समान रूप से वितरण हो, सेवाओं का हो, चाहे किसी भी रूप में अधिकार का हो। तो ये सब बातें क्या हैं, वास्तव में नव लोक प्रबंधन को बताती हैं। और यहाँ पे मैं दो महत्वपूर्ण नाम बताऊंगा, जैसे कि हमने कहा था कि रेनर को जेनरिक फादर ऑफ NPM कहा जाता है, तो वैसे ही हम यहाँ पे देखते हैं आसबर्न और गैबलर को जो है, आसबर्न और गैबलर को क्या कहा जाता है, नव लोक प्रबंधन का फादर कहा जाता है। ठीक है, तो रेनर जो है जेनरिक फादर हो गए और ये है फादर हो गए। ठीक है, इस प्रकार ये कहा जाता है। I hope ये NPM का पूरा कंसेप्ट आपने समझा। यहाँ पे कॉर्पोरेट और गवर्नमेंट का समावेश के साथ एक नया मॉडल हम रख रहे हैं जहाँ पे इतनी सारी गुण होते हैं, इतनी सारी अच्छी चीज़ें होती हैं। अब सोचिए ये सब चीज़ें अगर प्रशासन में आ जाए, ये जो वर्तमान में चल रही है, हालांकि हम भ्रष्टाचार और बाकी चीज़ों को हम यहाँ पे ऐड नहीं कर रहे हैं, जो इसको कहीं ना कहीं इनकी सीमाओं को रोक रही होती है या फिर इनकी एफिशिएंसी को, इनकी जो कार्य क्षमता को या परिणाम को प्रभावित करती है, उन बातों को उल्लेख नहीं कर रहे हैं, लेकिन अल्टीमेटली इसमें इतनी अच्छी जो है क्वालिटीज़ हैं, अच्छे प्रकार के गुण हैं। I hope ये क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं हम, तो आइए देखते हैं हम NPM की इसकी सीमाओं को। तो NPM की सीमाएं वैसे तो ज़्यादा नहीं है, फिर भी अगर इसे समझना चाहें तो चूंकि NPM इसके आर्थिक प्रबंधन की ज़्यादा बात करता है, तो यदि हम आर्थिक प्रबंधन में कहीं फेल हो गए, यानी कि आप कह सकते हैं कि जैसे कि आप सेबी हो गया, ट्राई हो गया, या अभी BSNL का एग्जाम्पल ले सकते हैं, तो यहाँ पे आर्थिक रूप से वो क्या है, कहीं ना कहीं गड़बड़ हो गया, अनियमितताएं हो गई, तो फिर इसे नियामकी यानी कि उसे रेगुलेट करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। ये इसकी एक सीमाएं हो जाती हैं। दूसरा, कई बार हम क्या करते हैं, आर्थिक हितों को ध्यान में रखते हुए सामाजिक हितों को दरकिनार कर देते हैं, ये सीमाएं हो गई। तो तीसरे में क्या होगा, ये इसके एकीकृत मॉडल, एकीकृत जो दृष्टिकोण है हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था, उससे मेल ना खा के प्रबंधकीय या मैनेजेरियल जो है उस दृष्टिकोण को ये क्या करती है, ज़्यादा फॉलो करती है, ज़्यादा मैनेजमेंट आदि पार्ट इसमें होता है। I hope ये सभी क्लियर हो गया। तो ये आपकी सीमाएं हो गई। अब चलते हैं हम सिलेबस के अकॉर्डिंगली दूसरा महत्वपूर्ण टॉपिक सुशासन या गुड गवर्नेंस को। सुशासन या गुड गवर्नेंस को हम यहाँ पे समझते हैं क्या है।
तो ये प्रश्न भी आपको एग्जाम में पूछा जाता है, गुड गवर्नेंस या सुशासन क्या है। उसके बाद हम ई गवर्नेंस की ओर आगे बढ़ेंगे। आइए अब हम समझते हैं सुशासन या गुड गवर्नेंस को। सुशासन जैसे सु वर्ड आ रहा है, सु मतलब एक अच्छा, तो सुशासन मतलब अच्छा शासन। अच्छा शासन को यहाँ पे केवल समझना काफ़ी नहीं है, यहाँ पे उसके कुछ कंपोनेंट्स या उसके घटक को समझना जरूरी है। सुशासन या अच्छा शासन में ये बात की जाती है कि जब भी प्रशासन में उसकी कठिनाइयों को, चुनौतियों को अलग करते हुए अच्छी चीज़ों का हम उसमें समावेश करें। सुशासन ये कहता है कि किसी भी शासन में हम देखते हैं जो कमियों को दूर कर अच्छी चीज़ों का उसमें समावेश कर दें तो वो क्या है, सुशासन कहलाएगा। तो सुशासन की बात को यहाँ पे थोड़ा और बेहतर तरीके से समझते हैं। यह संकल्पना आई थी वर्ल्ड बैंक के द्वारा, वर्ल्ड बैंक और IMF के द्वारा। इन्होंने सबसे पहले इस प्रकार का कंसेप्ट दिया था, ये गुड गवर्नेंस या आप देखते हैं सुशासन का। तो यहाँ पे कुछ इसका हिस्टोरिकल पार्ट यदि हम समझना चाहें तो ये समय था 40 का दशक, जब बहुत सारे ऐसे एशियाई देश आज़ाद हो रहे थे और दूसरे भी देश इस प्रकार देख रहे थे, अपना नया अस्तित्व लेकर आ रहे थे। या तो वो विभाजित हुए थे या आज़ादी उनको मिल रही थी। भारत भी उन देशों में से एक देश था, 1947 को आज़ादी मिली थी चूँकि, तो 40 का ही दशक था। तो इस समय हुआ क्या, आप सभी को पता होगा, इकोनॉमी में आप पढ़ते होंगे कि यदि आपके देश में किसी भी प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट हो, अवसंरचना निर्माण काम करना हो, तब वर्ल्ड बैंक आपको पैसा देती है। और दूसरा, यदि आप में आपके देश में क्या है, राजकोषीय घाटा यानी कि बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, तो फिस्कल क्राइसिस ज़्यादा हो जाए, राजकोषीय जो है घाटा बहुत ज़्यादा हो जाए, आप दिवालिया होने की स्थिति में हो, तो इस केस में आपको IMF help करती है। जैसे भारत के समय भी क्या 1991 में LPG का युग लाना था, उदारीकरण, उसके पहले हमारा भी जो है जो फॉरेक्स था यानी कि विदेशी करेंसी थी वो ख़त्म हो गई थी लगभग, और हमारे पास काफ़ी कम धन बचा हुआ था देश को चलाने के लिए। तो इस दौरान हमने क्या है IMF से मदद लिया, वर्ल्ड बैंक से भी मदद लिया। तो ये समय आता है 1940 का दशक, जब बहुत सारे ऐसे देशों को IMF और वर्ल्ड बैंक क्या करते हैं, पैसा देते हैं कि आप वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करो, वहाँ का आप अपना जो है राजकोषीय चीज़ों को मैनेज करो। तो इस दौरान हुआ क्या, सभी तो ले गए, लेने के बाद देखते हैं कि वो वहाँ पे किसी प्रकार का प्रबंधन नहीं था, बल्कि कुप्रबंधन था। किस मामले में, वो या तो सैन्य खर्चों में उसे बहुत बेतरतीब रूप से खर्च कर रहे थे, या फिर देखते हैं कि ऐसे भोग विलास और बाकी अनवांटेड चीज़ों में वहाँ पे इसे प्रयोग कर रहे थे। अब 1989 का समय आया 1989 का समय, फिर से वो जो है वर्ल्ड बैंक और IMF के पास हाथ फैलाया गया बहुत सारे देशों के द्वारा। तो उस समय जो है एक महत्वपूर्ण इकोनॉमिस्ट थे, उनका नाम है विलियम ईस्टर। तो विलियम ईस्टर ने कहा कि ठीक है, हम अभी माफ़ कर भी देंगे, फिर से दे देंगे, तो ये वापस तो वही स्थिति आ जाएगी, क्योंकि आप कुप्रबंधन करते हैं, आप जो है पैसों का सही खर्च नहीं करते। तो अब हम लोन उन्हीं को देंगे जो सुशासन को अपनाएगा। अब यहाँ पे सुशासन या गुड गवर्नेंस की उन्होंने कुछ परिभाषा दी है कि इन बातों का समावेश होने से ही हम क्या है आपको लोन दे पाएंगे। तो आइए देखते हैं उन सभी बातों को। तो वो नाम समझ गए क्यों इंपॉर्टेंट है, आप देखते हैं उनका नाम जरूर उल्लेख करें, विलियम ईस्टर। विलियम ईस्टर का नाम जरूर उल्लेख करें, उन्होंने ही सुशासन वर्ड को लाने का प्रयास किया था और वास्तव में ये लाया किसके द्वारा गया था कहने से आप वर्ल्ड बैंक या IMF आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो वर्ल्ड बैंक और IMF के द्वारा जो सुशासन लाया गया था, तो जो पहली रिपोर्ट 1989 में ये पब्लिश हुई थी, तो ये पहली रिपोर्ट में उन्होंने कहा कि आपके कंट्री के विकास का विधिक ढांचा होना जरूरी है। जैसे कि भारत में देखते हैं क्या है, भारत में देखते हैं कि हम LPG देखते हैं, हम क्या देखते हैं भारत में LPG देखते हैं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं, तो हमारे विकास का एक ढांचा ऑलरेडी ये क्लियर है, हम उस मॉडल को फॉलो करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे बातें क्लियर हो गई। दूसरा, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में ये कहा गया कि सार्वजनिक क्षेत्र का उपयुक्त प्रबंधन होना जरूरी है। तो वहां पे वो 3E आ जाएगा, 3E आ जाएगा, क्या क्या, एफिशिएंसी, इकोनॉमिक और इफेक्टिवनेस आएगा। सार्वजनिक क्षेत्र में उपयुक्त प्रबंधन होने पर ही आप देखेंगे आगे बढ़ेंगे। जैसे कोल इंडिया भारत सरकार की गहना है, भारत सरकार का गहना कहते हैं क्योंकि काफ़ी रिच कंपनी है। तो यहाँ पे देखते हैं कि वो कहीं ना कहीं वो 3E वहाँ पे अप्लाई हुआ होगा, इस कारण से उस लेवल पे है वो, समझ गए। उसी प्रकार देखते हैं हम ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी है ना, पारदर्शिता और जवाबदेहिता भी होनी चाहिए, तभी हम उन देशों को यहाँ पे लोन देंगे। तो ये सुशासन के 3 कंपोनेंट हो गए, ये बातें क्लियर हो गई। अभी कुछ और दूसरे अलग अलग लोगों ने अलग अलग इसके सुशासन की परिभाषा दी है, तो वर्ल्ड बैंक के अनुसार आप लिखें और ये इन बातों का उल्लेख जरूर कर लें। पहले शासन का अर्थ, सुशासन का अर्थ अच्छा शासन, और अच्छा शासन का कहने का अर्थ ये होता है प्रशासन की कमियों को दूर करते हुए आप अच्छी चीज़ों का समावेश करें, वो सुशासन है। और इसे आप दूसरे तरीके से समझें ऐतिहासिक हिसाब से, तो जैसे राम राज्य या मौर्यकालीन में सुराज आदि है। तो इस प्रकार आप एग्जाम्पल पुट करें, लेकिन जो मेन जो मार्क्स दिलाने वाले पॉइंट्स हैं वो ये सब हैं। ये तो एक कॉमन सेंटेंसेस हैं, लेकिन ये जो है वास्तविक रूप से हैं। ये सभी क्लियर हो गया। अब उसके बाद जो है 1989 के बाद 1992 में वर्ल्ड बैंक ने फिर से एक रिपोर्ट प्रस्तुत की, उसमें फिर से 2-3 पॉइंट्स थे, आइए उनको नोट करते हैं। तो अब देखते हैं जो वर्ल्ड बैंक ने 1992 में जो दूसरी रिपोर्ट प्रस्तुत की, तो दूसरी रिपोर्ट प्रस्तुत की वहाँ पे फिर से उन्होंने कहा कि शासन जो होगा उसका उपयुक्त ढांचा होना चाहिए, ऐसा देश जिसका ढांचा, शासन का ढांचा उपयुक्त होगा, यानी कि वहाँ संविधान होना चाहिए, और संविधान जो होता है किसी भी देश के लिए वो सर्वोच्च माना जाता है, ठीक है। यदि सोचिए कि ये संविधान की सर्वोच्चता नहीं होती मान लो, और वहाँ पे कहीं ना कहीं तानाशाही जैसी कोई चीज़ें आ जाती और आप वर्ल्ड बैंक जो है उनको पैसा दी है या IMF पैसा दी है, तो उसका प्रॉपर यूज़ हो ऐसा कोई गारंटीड नहीं होगा, ज़रूरी नहीं होगा। लेकिन संविधान की सर्वोच्चता होने के कारण कहीं ना कहीं एक सिस्टम काम कर रहा है, तो वो सिस्टम के अनुरूप जो है वहाँ पे ये बातें जो है उपयुक्त हो जाती हैं कि कम से कम हम इनको दिया जा सकता है लोन, ठीक है। तो ये अपना जो हो गया शासन का उपयुक्त ढांचा। उसके बाद देखते हैं संसाधनों का उपयुक्त दोहन, इसका होना भी जरूरी है। और उसके बाद देखते हैं प्रभावी नीति निर्माण, पॉलिसी मेकिंग होनी चाहिए, उसका एग्जीक्यूशन भी प्रॉपर होना चाहिए, तभी स्थिरता आएगी उस देश में। तो ये तीन और रिपोर्ट इस प्रकार देखते हैं। तो ये 6 पॉइंट जो है सुशासन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब यहाँ पे यदि आपको पूछा जाए गुड गवर्नेंस या सुशासन की संकल्पना किसने दी थी, तो वर्ल्ड बैंक लिखेंगे। लेकिन सुशासन शब्द की जब बात की जाएगी तो उनका नाम है एड्रिन लेप्टविच, एड्रिन लेप्टविच, तो ये उनका नाम है। जो देखते हैं एड्रिन लेप्टविच जो है इनका नाम है, जिन्होंने पहली बार सुशासन वर्ड को दिया था, गुड गवर्नेंस को, बट ये कंसेप्ट जो दिया था वर्ल्ड बैंक ने दिया था। ये बातें क्लियर हो गई। इसके अलावा देखते हैं समय समय पर आप गुड गवर्नेंस को कई तरीके से परिभाषित करते हैं। जैसे कि एक लाइन में मैं कहूँ तो कोई भी ऐसी विशेषता जो शासन को मजबूत बनाती है, उसे पारदर्शी बनाती है, उसे सशक्त बनाती है, अधिकारों की रक्षा जिसमें होती है, वो सब गुड गवर्नेंस के अंतर्गत आ सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे लें, जैसे कि मैं बताऊंगा ट्रांसपेरेंसी, ठीक है, और दूसरा हम कह सकते हैं यहाँ अकाउंटेबिलिटी यानी कि जवाबदेहिता, या फिर कह सकते हैं एंटिसिपेशन, पूर्वानुमान, ठीक है। तो इन सभी बातों का, या जिसमें भ्रष्टाचार ना हो, जहां में पूरी तरह से पारदर्शिता हो, ये सभी बातें जो हैं आपके गुड गवर्नेंस के लिए मजबूत बनाती हैं उसको, क्या भी उसके कंपोनेंट कह सकते हैं, घटक कह सकते हैं। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने कुछ ऐसे पॉइंट्स बताए हैं, विधि का शासन हो, रूल ऑफ लॉ हो, इसके अलावा मानव अधिकार, क्या मानवाधिकार का जो है वहाँ पे हनन ना हो रहा हो, वहाँ पे मानवाधिकार जो है पर्याप्त रूप से उपस्थित हो, यानी कि उनके अधिकारों की रक्षा हो रही हो, लैंगिक समानता हो, ठीक है, और पर्यावरण संरक्षण और सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत विकास जैसी चीज़ों को भी उन्होंने शामिल किया है, और लोक प्रशासन की विशेष भूमिका होनी चाहिए। इस प्रकार यहाँ पे गुड गवर्नेंस को ये परिभाषित करते हैं। इसके अलावा इसमें रिलेटेड कुछ और तरीके से भी अगर आप परिभाषा लिखें, खासकर गुड गवर्नेंस क्या है यही पूछा जाता है, तो आप कुछ ऐसे एग्जाम्पल पुट कर सकते हैं जो किसी भी देश की या जैसे भारत देश की जैसे देखते हैं, कोई भी ऐसी स्कीम का नाम लिख सकते हैं जो अच्छे शासन के कारण या अच्छी योजनाओं के क्रियान्वयन के कारण, गुड गवर्नेंस के कारण जो है वो संचालित हो रही हैं या सफल हुई हों। तो इस प्रकार चीज़ें आप देख सकते हैं। कहीं ना कहीं आप सर्व शिक्षा अभियान को भी देख सकते हैं, कहीं गुड गवर्नेंस के अच्छे रिजल्ट के कारण ही वो संभव हो पाया उसकी सफलता। ऐसी बहुत सारी बातें हो सकती हैं, ठीक है। तो ये बातें क्लियर हो गई। अब हम देखते हैं कि कुछ और कंपोनेंट्स को इस सुशासन में। अब यहाँ पे यदि हम गुड गवर्नेंस की सीमाएं अगर आप देखें तो आपको एक बात तो समझ आ रही होगी कि यहाँ पे निर्णय या यहाँ पे ये चीज़ें जो थोपी जा रही हैं वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा थोपी जा रही थी। तो यहाँ पे एक बात ये कहते हैं कि कहीं ना कहीं आपकी सॉवरेनिटी या कि संप्रभुता पर ये अटैक है, ऐसा भी कहते हैं, संप्रभुता पर अटैक है क्योंकि पूंजीवादी देश जो है आप पर थोप रहे हैं और आप उसको पालन कर रहे हैं। तो एक ये कहता है कि आप में स्वतंत्रता नहीं है कि आप डिसीजन ले पाएँ, ठीक है, ये एक सीमा कही जाती है। दूसरी सीमा ऐसा कहा जाता है कि ये पूंजीवाद से प्रेरित डिसीजन है, तो ये दूसरा हो जाएगा। तीसरा अगर आप लिखना चाहें इसकी सीमाओं में, तो सुशासन की संकल्पना जो है केवल और केवल क्या है, सैद्धांतिक विकास पर आधारित है, उसे प्राप्त करने के लिए उपाय किस प्रकार किए जाएं इस पर कोई बात नहीं करता। तो ये इस प्रकार देखते हैं, ये सुशासन से संबंधित कुछ बातें थी। अब यहाँ पे देखते हैं ई गवर्नेंस। ई गवर्नेंस या फिर हम इसे कहते हैं ई गवर्नेंस या फिर इसे हम कहते हैं कि एक ऐसा प्रशासन जिसमें सरकारी काम इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों से संचालित किया जाए, जैसे कंप्यूटर हो गया या फिर टेक्नोलॉजी हो गया या फिर इंटरनेट आदि से हो गया। तो ऐसा प्रशासन जो कंप्यूटर आधारित किसी टेक्नोलॉजी से या फिर कह सकते हैं कि सरकारी कामकाज करने का जो तरीका है वो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम में हो, तो ऐसा प्रशासन जो है ई गवर्नेंस कहलाता है। ये समझ गए। तो ई गवर्नेंस से रिलेटेड क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं, आइए उन सभी बातों को नोट करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ई गवर्नेंस को हम समझते हैं दूसरे तरीके से। तो परंपरागत अभिशासन में जो भी कमियाँ थी, तो जैसे कि आपको कमियों में जैसे लाल फीताशाही हो गया, वो तटस्थ हुआ करते थे, या फिर कहते हैं वहाँ पे पारदर्शिता की कमी थी, इन सभी चीज़ों को क्या है एक ही शॉट में हम देखते हैं ई गवर्नेंस यदि हम अपनाते हैं तो सब दूर हो जाती हैं।
तो यहाँ पे इन बातों का अर्थ ही बड़ा सिंपल है कि हम पहले एक ऐसे समाज से ज्ञान समाज में हम कन्वर्ट हो रहे थे, या कहें हम एक औद्योगिक समाज से हम एक नॉलेज सोसाइटी यानी कि ज्ञान समाज में हम परिवर्तन के तौर पर आ रहे थे, जहाँ पे हम सभी प्रकार की योजनाओं, सभी प्रकार की प्रक्रियाओं को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कर रहे हैं, जहाँ पे पारदर्शिता 100% है, कोई भाई भतीजावाद नहीं है, कोई लाल फीताशाही नहीं है, और बहुत ही एक्यूरेसी के साथ, बहुत ही अकाउंटेबिलिटी के साथ यहाँ पे चीज़ें रन होती हैं। तो यहाँ पे देखते हैं कि इसका जो इतिहास यदि रहा है तो 1960 का समय जब हम देखते हैं कि पहली बार इस प्रकार की नेटवर्किंग वगैरह का कॉन्सेप्ट जो है अमेरिका में लाया गया और धीरे धीरे उन्होंने अपना सभी सिस्टम को ऑनलाइन कर दिया। बाद में देखते हैं 1980 में बहुत सारे और भी यूरोपीय देशों ने अभी सभी गवर्नमेंट की या सभी प्रकार की जो अपनी सर्विसेज हैं या प्रशासन की चीज़ों को उन्होंने ऑनलाइन कर दिया। भारत में यदि आप ऑनलाइन या ई गवर्नेंस की शुरुआत अगर माना जाए तो 1990 के मध्य में हम देखते हैं राजीव गांधी सरकार के द्वारा यह ई गवर्नेंस का कंसेप्ट लाया गया था, जिसमें उन्होंने देखा कि राजनीतिक क्षेत्र में जो है कुछ चीज़ें उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक करने का प्रयास किया। आपको पता होगा कि फ़ोन्स वगैरह आए, उसके बाद देखते धीरे से हम EVM को लाए, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को लाए, जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज़ के उनके लिए वेबसाइट का सृजन किया गया। ईमेल सर्विसेज जो है बाद में जब हम देखते हैं सबीर भाटिया के हॉटमेल की डिस्कवरी के बाद हम ईमेल चीज़ों को हम बाद में देखते हैं सन 2000 के बाद से काफ़ी चीज़ें हम इसे अप्लाई कर रहे हैं। वैसे देखा जाए तो 2005 के बाद से ज़्यादा हम ईमेल सर्विस का हम प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं शासन में, प्रशासन में वो धीरे से आ ही गया था। तो ये बातें जो हैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ई गवर्नेंस के अपने बहुत सारे पोर्टल्स हैं, बहुत सारे इसके सर्विसेज हैं। जैसे यहाँ पे हम समझना चाहें तो यहाँ पे हम समझना चाहें G2G, G2B, उसके बाद G2C और उसके बाद देखते हैं लास्ट में G2E। इसका अर्थ समझिए, इसके बाद चीज़ें आपको बहुत क्लियर हो जाएगी। तो गवर्नेंस टू गवर्नेंस है ना, गवर्नेंस टू गवर्नेंस कह सकते हैं या गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट भी आप कह सकते हैं। इसका मतलब होता है जैसे कि आप जितने भी वेबसाइट आप गूगल करते हैं तो GIC NIC net के द्वारा सभी चीज़ें क्या हैं, कनेक्टेड हैं। नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स के द्वारा सभी चीज़ें कनेक्टेड हैं। तो एक गवर्नमेंट का दूसरे गवर्नमेंट के विभाग से, या एक मंत्रालय का दूसरे मंत्रालय के विभाग से, या indiagov.in करते हैं जब, तो भारत सरकार की वेबसाइट से सभी राज्यों की वेबसाइट जो है आसानी से वो इंटरकनेक्टेड है। तो कोई भी कम्युनिकेशन हो, कोई भी जानकारी मुहैया करनी हो, या फिर बहुत सारी ऐसी योजनाओं का आपको जानकारी प्राप्त करना हो, तो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट ये वाला पोर्टल बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। उसी प्रकार इस ई गवर्नेंस को हम देखते हैं गवर्नेंस टू क्या है, बिजनेस। जैसे कि आप देखते हैं ई टेंडरिंग करते हैं, ई टेंडरिंग करते हैं, ई मंडी है, ठीक है। तो आप ऑनलाइन किसी चीज़ को सेलिंग करते हैं, बिजनेस करते हैं गवर्नमेंट के द्वारा, तो वो क्या है, G2B हो जाएगा या गवर्नेंस टू बिजनेस हो जाएगा। उसी प्रकार गवर्नेंस टू सिटीजन हो जाएगा। तो जैसे कि आप देखते हैं लाभ उठाते हैं बहुत सारी ऐसी बातों का, जैसे कि आपको RTI file करना है, ठीक है, या कंप्लेन करना है, FIR करना है, तो ई फाइल कर सकते हो, तो ई कंप्लेन हो गया। ऑनलाइन आप एजुकेशन ले रहे हैं, ठीक है, जैसे छत्तीसगढ़ में अभी पढ़ाई तुम्हारे द्वार जो है स्कीम चल रहा है, तो ऑनलाइन अभी कोविड के समय में उनको पढ़ाया जा रहा है, तो ये सब चीज़ें क्या ई एजुकेशन के फॉर्मेट में आ जाएगा। तो यहाँ पे सिटीजन जो है, नागरिक के उनको जो है मुहैया कराई जा रही है, उन तक चीज़ों को पहुँचाया जा रहा है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र है, या आप जनधन के द्वारा जैसे आपके मोबाइल में फिर मैसेज आता है, तो कहीं ना कहीं ये जो बातें हैं ये सभी क्या है, ई गवर्नेंस का पार्ट है। उसी प्रकार जी गवर्नेंस टू, यहाँ ई का अर्थ होता है एम्प्लॉय, तो गवर्नेंस टू एम्प्लॉय, तो एम्प्लॉय को जैसे आपको कोई चीज़ें ऐसे मुहैया करनी है, उनको सुविधाएं देनी है, तो क्या उदाहरण के तौर पे लेंगे, जैसे आप CGPSC का फॉर्म फिल किए, ठीक है, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जैसे ई recruitment होता है, ई recruitment होता है, या फिर कह सकते हैं आप जैसे ऑनलाइन ट्रेनिंग हो गया, ई विजिलेंस हो गया, ये सभी चीज़ें क्या हैं, G to E या गवर्नेंस टू एम्प्लॉय हो जाएगा। तो ये सभी बातें आपको क्लियर हो गई। तो ई गवर्नेंस क्या है पूछा जाए तो इन सभी बातों का, एटलीस्ट इन बातों का जरूर उल्लेख करना, ये 4 पॉइंट्स, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपको छोटे उत्तर या मध्यम उत्तर ही पूछे जा सकते हैं, काफ़ी बड़े उत्तर इसमें पूछा जाएगा, तो ई गवर्नेंस से बहुत बड़ा ऐसे लिखा जा सकता है, क्योंकि वर्तमान में भारत सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, ई गवर्नेंस के बिना संभव ही नहीं है। सभी चीज़ें इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में आ गई हैं। और एक बड़ी चीज़ें क्या हैं, इसकी जो फ़ायदे हैं और इसके जो नुकसान हैं, उन बातों का यहाँ पे हम उल्लेख कर देते हैं, उसके बाद ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा आपको। तो यहाँ पे देखते हैं प्रशासन में किस प्रकार की यहाँ पे बहुत अच्छी प्रकार की चीज़ें आ जाती हैं, नए प्रकार के जो गुणों का यहाँ पे किस प्रकार समावेश हो जाता है। जैसे कि हम लोक प्रशासन के अलग अलग आयाम में नए प्रकार की चीज़ों का हम समावेश करने का प्रयास कर रहे थे, तो यहाँ पे ऐसे प्रशासन में पारदर्शिता आ जाती है, जवाबदेहिता पूरी तरह से हो जाती है, अकाउंटेबिलिटी, और अनुक्रियाशीलता ये भी डेवलप हो जाती है। प्रशासन आपके द्वार, प्रशासन के ज़्यादा करीब हो जाते हैं, इवन आपके मोबाइल में ही आप प्रशासन को पकड़ के घूम रहे हैं। तो यहाँ आपके मोबाइल्स में ही सभी चीज़ें हैं पूरा, जिसके माध्यम से आप क्या है इस ई गवर्नेंस का जो है फ़ायदा ले सकते हैं। स्मार्ट जो है प्रशासन बनता है, सिंपल आप देखते हैं। तो यहाँ पे स्मार्ट प्रशासन का अर्थ ये समझते हैं कि वो सिंपल है, वो काफ़ी मॉरलिटी के साथ जो है शासन करता है। उसके बाद अकाउंटेबिलिटी है, इसमें देखते हैं रिस्पॉन्सिव है, वो देखते हैं कि ट्रांसपेरेंसी है। तो इस प्रकार देखते हैं शासन में बहुत सारी चीज़ों का समावेश हो जाता है, जिससे कि शासन करना बहुत आसान हो जाता है। बट इनकी कुछ सीमाएं भी हैं, उन सीमाओं को या कुछ दोष भी हैं, इनको भी आप समझिए।
कि हम हमेशा ही ई गवर्नेंस के फॉर्म में रहें तो सबसे पहली सुरक्षा का एक डर होता है, क्योंकि साइबर क्राइम जो है लगातार होते रहते हैं, वायरस के अटैक्स होते रहते हैं, इसके कारण आपकी जो प्राइवेट डेटा वो पब्लिक हो सकती है या हैक हो सकता है। दूसरा हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं ई गवर्नेंस के ज़्यादा फ़ायदा होने से, ज़्यादा होने से जो है मानवीय संपर्क टूट जाता है, तो कहीं ना कहीं ये जो व्यवहारिक अप्रोच है वो भी यहाँ पे उसका अभाव देखने को मिलता है। तीसरा हम देखते हैं कि चूँकि ये नए नए प्रकार की तकनीक होते हैं, नए नए प्रकार की जो हैं ऐसी प्रभावशाली विधियाँ होती हैं, तो जो परंपरागत जो कार्मिक होते हैं आपके संगठन में, एम्प्लॉय में, उनका मॉरल डाउन होता है क्योंकि वो उनसे अनभिज्ञ होते हैं। तो ये सभी बातें आपके लिए लिख सकते हैं कि ई प्रशासन में या ई गवर्नेंस में ये कमियां हैं। I hope ये सभी क्लियर हो गया। अब इन तीनों टॉपिक से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं या आ सकते हैं उनको हम देखते हैं। आइए तो यहाँ पे देखते हैं यदि हम इस नवीन आयाम में क्या क्या प्रश्न पूछे जा सकते हैं या पूछे गए हैं। तो यदि इसकी बात करें तो केयरफुली देखिए, जो हम पढ़ें बस उन्हीं से संबंधित प्रश्न आसानी से आपसे सॉल्व हो जाएंगे। सुशासन वर्तमान काल में संपूर्ण प्रशासकीय पर्यावरण को अनुप्रमाणित करता है, ठीक है। ये 2012 में आया था, तब ये काफ़ी बड़ा आंसर के तौर पे आया था, ठीक है। सुशासन जो है उसकी सभी खूबियों को आपको बताना है और प्रशासकीय जो पर्यावरण है वो पर्यावरण को पूरा शुद्ध कर देता है, क्योंकि सुशासन में सभी महत्वपूर्ण गुण होते हैं, ठीक है। तो ये प्रश्न लिख सकते हैं। नागरिक घोषणा पत्र पर आलोचनात्मक टिप्पणी करो, ये अभी आने वाला है, आने वाले टॉपिक्स में, ठीक है। उसके बाद देखते हैं लोकतंत्र और सुशासन अपने शाब्दिक अर्थों में परस्पर विरोध हैं, है ना। लोकतंत्र और सुशासन जो है, क्योंकि लोकतंत्र में वही बात जो आ रही थी सॉवरेनिटी की, है ना, उसके कारण यहाँ पे चीज़ें आएंगी। और सुशासन जो है शाब्दिक अर्थों में परस्पर विरोध है, ये कहा जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे लोकतंत्र में कुछ बातें ऐसी होती by the people, for the people, of the people, और सुशासन में कहीं ना कहीं हमको जो अप्रोच है इसके कुछ मामलों में, सभी नहीं कुछ ही मामलों में थोड़ा सा हम इसके उलट करना होता है, इसलिए शाब्दिक अर्थों में थोड़ा परस्पर विरोध है कहा जा रहा है। भारत में सुशासन की वर्तमान प्रवृत्ति को समझाइए। नवलोक प्रबंधन क्या है, तो इस प्रकार के प्रश्न बनाना बड़ा आसान है। ई गवर्नेंस अभी पढ़े तो उसका उदाहरण देते हुए सफलता का मूल्यांकन करो। जैसे कि यहाँ पे ई गवर्नेंस के फॉर्मेट का और भी देख लें, जैसे कि आपको नक्शा खसरा निकालना है आपकी ज़मीन का, तो जैसे कर्नाटक एकमात्र ऐसा राज्य था, सबसे पहले राज्य था कहना चाहिए, प्रथम राज्य था जिन्होंने पूरे लैंड रिकॉर्ड को, जैसे भू की जितनी भी ज़मीन की जितने भी रिकॉर्ड्स को उन्होंने कंप्यूटराइज कर दिया। छत्तीसगढ़ ने भी ये किया हुआ है, अन्य प्रदेशों ने भी किया हुआ है। तो इसके कारण हुआ क्या कि आपको जो है भुइयां की वेबसाइट से जाकर आप सीधा सीधा आप नक्शा खसरा निकाल सकते हैं।
तो यहाँ पे बहुत सारी ऐसी सुविधाएं हैं। और लोक विकल्प अभी विचारधारा ये नहीं है सिलेबस में, है ना। लोक प्रशासन को अस्तित्व के संकट से बाहर निकालने में लोक प्रशासन के नवीन आयामों का विश्लेषण करिए, तो ये हमने बहुत अच्छे तरीके से समझा है। तो इस प्रकार संभावित क्वेश्चन हो सकते हैं इनसे रिलेटेड। और यहाँ पे इसके अलावा किसी प्रकार के और क्वेश्चंस यदि आपको पूछे जाएंगे या आपको लगता है कि आपको समावेश करना ज़रूरी है तो आप डाउट कम्युनिटी बॉक्स में ज़रूर डालें, डेफिनेटली हम उसका आंसर या उसके डाउट्स को क्लियर करेंगे, आपको रिप्लाई करेंगे, ठीक है। तो इसके अलावा देखते हैं कि नव लोक प्रबंधन से क्वेश्चन भी संभावित हैं। तो नव लोक प्रबंधन, न्यू पब्लिक मैनेजमेंट का आप अच्छे से लिखें। और ई गवर्नेंस और गुड गवर्नेंस तो आएगा ही 100%, किसी न किसी फॉर्मेट में 100% क्वेश्चन आएगा, इसलिए आप इसके आंसर्स को अच्छे से रेडी कर लें। और इसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक की ओर। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much friends. Competition community में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए स्टार्ट करते हैं लोक प्रशासन।